हेलो दियर लेर्नेट्स पीजी इस हेर और वेलकम सी यू इन पीजी पॉइंट कैसे हैं आप सब ओप्सों कि एकदम बढ़ियां होंगे आए शुरू करते हैं आज का आपका सेशन जू इसमें हम लोग देखो आज हम लोग दो चैप्टर एक साथ करेंगे एक तो चैप्टर न के आसपास होंगे और चैप्टर नंबर नाइन है इसमें केवल और केवल बारे ही कोश्चन है ना तो कोई बहुत ज्यादा कोश्चन प्रोड़े न दिया है आपके इसी नोट में इसलिए हम को दो चैप्टर एक दिन में कंप्लीट करवा दे रहें आपका तो चिंता करने क तो आपसे रफ्रेल कोड मांगेगा तो पीजी पॉइंट डाल दीजेगा इसी सब्जेक्ट के आपको कम से कम साड़े छे सोर्ट कोश्चन तीस से जाधा आपको लॉंग कोश्चन यह सब कुछ जो है वो आपका यूनिट वाइज हैंड रिटन होगा उसके बाद में आपक कम से कम 2018 से लेकर के 21 सारे कोश्चन पेपर मिलेंगे प्रीवियस यहर के और हम आपको बता दें एक आपको मॉडल पेपर मिलेगा प्रेक्टेस परपस के लिए इतना कुछ आपको पीजी पॉइंट अप पे जो पीडिएफ कोर्स अवेलेबल है इसी सब्जेक्ट का पेपर को दिक्कत है कि मैं हम पीडिएफ नहीं ले पा रहे हमको कुछ आपसे बातचीत करनी है तो आप एक काम कर सकते हैं को टेलीग्राम चैनल पीजी पॉइंट पर जोड़ समझो बात को या तो वहां से आप हमको मेसेज कर सकते हैं ठीक है और इसके अलामा एक आप्शियन आप उसके बाद में mail id है जब अगर इन जोनों जगहें आपको ना response मिले या कोई दिक्कत है तो उसके बाद में आप हमाई mail id पे हमको mail कर सकते हैं pg.100 at the rate gmail.com पे ये थी एक छोटी सी जानकारी मिलते हैं हम आपसे अब जहां पर ठीक तो आप इसी के इतनी जानकारी के बाद म अगर आपको फिर भी कोई दिक्कत आ रही है तो आप हमको वीडियो के comment section में बता सकते हैं यह थी छोटी सी जानकारी देखो जिन्हों ने pdf नहीं लिए वो ले लीजे क्योंकि आपका सीटेट भी है इस बार बीएड भी है इस बार और साथ में आपकी teaching भी लगी है है तो अगर अच्छे से करना है नोट सोट्स बनाने के चक्कर में पढ़ना नहीं देखो साफ सीधी बाद है वेस्टिंग ऑफ टाइम है जब आपको बना बनाया मिल रहा है तो जाए पीडियाफ करीदी कोई इतना वो नहीं है उसमें हाई यह शुरू करेंगे आपका chapter number 8 जो की बता रहे होंगे कि chapter number 8 के 27 में से कितने question आपने सही किया है ठीक उसके बाद ही में हम आपका chapter number 9 शुरू करेंगे ठीक है और फिर उसके बाद में आपको बताना हुगा कि chapter number 9 में जो 12 question है उसमें आपकी कितने से इस तरीके से हमारी अपनी strategy रहने वाली है तो आई शुरू कर प्रामर्ष के प्रक्रम में कौन महतपूर भूमिका निभाता है प्रामर्ष प्राध्ति प्रामर्ष जाता अध्यापग याफरी प्राचारे question number 1 बताई है अगर अभी तक आपने इस वीडियो के लिंक को शेयर नहीं किया है तो अपने दोस्तों तक एक बार शेयर कर दीज प्रामर्ष की सफलता बहुत अंशो तक प्रामर्ष दाता के द्रिस्टिकोर पर निर्भर नहीं करती नहीं पर विशेयर ध्यान दीजेगा प्रतिभा पर ज्यान पर दोनों पर या चालाकी पर प्रश्न संख्या दो निगेट्व पूछा तो आपको साफ साफ आंतर पता च इतने भागों मैं विभक्ते कर सकते हम 4 मैं 3 मैं 7 मैं और पांच मैं परस्न संक्या 3 बटाओ जिए को थोड़ा इस पीट के साफ में आंसर करो तो हम भी आपको साफ पीट के साफ जल्दी यल्दी करवा देंगे तो थर्ड का करेक्ट आंसर आपका यहां पर option B हो जाएगा तीन परामर्स दाता ने योगताओं को तीन भागों में भगति किया है question number fourth आपकी screen पे है इन में से कौन परामर्स दाता की योगता का भाग नहीं है व्यक्तिगत योगता अनुभाव परिवार या फिर प्रसिक्षण प्रस्न संक्या चार बताईए question number fourth तो यहां पर आपका correct आंसर के हो जाएगा option C परिवार जो है वो परामर्स दाता की योगता का भाग नहीं है प्रस्न संक्या पाच है किसको सिक्षा का अच्छा अनुभाव होना चाहिए परामर्स दाता को परामर्स प्रार्थी को विसिष्ट बालक को या अभिभावक को प्रस्न संक्या पाच बताईए यहां पर option एक दम सही हो जाएगा very good जो बच्चे कहने परामर्स दाता को परामर्स दाता का प्रस्क्षर किसके अनुसार होना चाहिए बुद्धी के अनुसार होना चाहिए कार के अनुसार होना चाहिए समय के अनुसार होना चाहिए पर जीवन के अनुसार होना चाहिए पूछा गया तो यहां पर आपका करेक्ट आंसर के हो जाएगा बता भाई जो अच्छे गयान है option भी परामर्स दाता का प्रसिक्षर का रिक्या नुसार होना चाहिए किसके नुसार होना चाहिए का रिक्या नुसार उनका एकदम सही हो जाएगा question number 7 बताओ परामर्स दाता के गुड़ो योगताओं और विशेस्ताओं का उल्लेक किसने किया है रैबर परामर्स दाता के गुड़ो योगताओं और विशेस्ताओं का उल्लेक राइबर्ण और लॉयल दोनों ने किया यानि कि option c आपका एकदम सही हो जाएगा next question की तरफ चलेंगे प्रसिसंख्या आठ किसका मत है कि परामर्स दाता में अच्छी आधार बुद्धी सहानुभू पूति इस्म्रति परिक्षण कुषलता तता सामान्य ज्यान आधी गुड़ों का हुना आवश्यक है प्रसिसंख्या आठ बताईए तो यह मत है आपको option d एकदम से हो जाएगा केलर का question number 9 की तरफ चलेंगे निमलिखित मेंसे किसको यह अत्यांत आवश्यक है कि वह मानव विभार के मूल सिधानतों के में भली भाती परिचित हो सचिव अध्यापक मनोवैग्यानिक या परामर्स दाता question number 9 बताओ option d परामर्स दाता एकदम सही हो जाएगा यह अत्यांत आवश्यक है कि मानव विभार के मूल सिधानतों में भली भाती परिचित हो कौन परामर्स दाता ठीक है question number 10 बताइए परामर्स दाता के पास मनोविग्यान एवं सेक्षिक मनोविग्यान में कौन सी उपादी होनी चा है तो परामर्स दाता के पास मनोविग्यान की या फिर सैक्षिक मनोविग्यान की में या पेच्डी यानि कि दोनों उपाधियां होनी चाहिए option c एकदम सही हो जाएगा question number 11 बताइए किसका मत है कि परामर्स दाता के आसपास भातिक व्यवसाइक एवं सांस्कृतिक संसार क प्रचूर ग्यान लेना प्रचूर ग्यान होना चाहिए कैलर का है loyal का है bones का है या डिटर का है question number 11 बताइए तो यहां पार आपका correct answer क्या हो जाएगा option A एकदम अच्छा हो जाएगा सही color जो बच्चे कह रहा है उनका एकदम सही हो जाएगा ठीक है next बताओ question number 12 कैसे याद रखोगी कैलर होगा अच्छा तो ऐसे याद रखोगे न कि कैसे याद रखोगे कि भाया आज कल जो हमारी संस्कृतिक चीजें है संसार में वो क्या हो होती चली जानी किल होती जानी को कैसे याद रखोगे किल तिक ऑके किसने जिस्टिता और दूर दर्शिता नामकर तीन चीज़ें जो है यह तीन विशिष्ट वयक्तिक गुड यानि कि परस्नालिटी डवलप्मेंट के हम कह सकते हैं कि इन तीनों का उलेख किया है वाल्टर वी जोन्स ने किया उनका एकडम सही हो जाएगा पॉस्चिन नमबर थर्टीन देखो भईया इसने लिखा है कि जिन परामर्स दाताओं को सवयम कार्नियों का अनुभा होता है उन्हें चात्रों को प्रती अधिक सहानुभूती होती है और उनकी समस्याओं का अधिक ज्ञान होता है यहां पर आपको ऑप्शेन एक दम सही हो जाएगा za हार्डी ने कहा है कि जिन परामर्ज दाताओं को स्वयम कार्यों का अनुभा होता है उन्हें चात्रों के प्रति अधिक सहानुभूती होती है और उनकी समस्याओं का अधिक ज्यान होता है यह बात कही है आपके हार्डी ने एक परामर्ज दाता में नहीं होना चाहिए क्या न बहुत अच्छे से स्कोर कर रहे हैं बहुत बढ़िया बात है यह तो एक अगर आप ऐसे आंसर कर रहेंगे और पेपर अगर कहीं एंसी क्यूज फॉर्मेट में हुआ तो यह मान के चलिए बहुत अच्छा मार्क्स गेन कर सकते हैं तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा option C दुर्गुड है ना ऐसे ही question अगर simple simple से आगे तो बहुत अच्छे से आप स्कोर कर पाएंगे एक परामर्स जाता में क्या नहीं होना चाहिए दुर्गुड नहीं होना चाहिए question number 15 बताओ परामर्स प्रक्रिया को प्रभावित करते हैं कौन परामर्स जाता की कार है परामर्स जाता का विक्तित बताओ तो यहां पर आपका correct आंसर क्या हो जाएगा option C A और B दोनो यहां कि परामर्स प्रक्रिया को प्रभावित करते हैं परामर्स जाता के कार है और परामर्स जाता में अथार्मी सताब्दी में या फिर सत्रमी सताब्दी में कॉश्चन नमबर 17 बताई तो किस सताब्दी में परामश जाता है शब्द का परियोग आरंब हुआ था कि ऑप्शन एज बच्चे कहा रहें उनीश्वी सताब्दी उनका एक दम सही हो जाएगा चलेंगे नेक्स्ट कोश्चन की तरफ कोश्चन नमबर 17 कोश्चन नमबर 17 कह रहा है कब तक निर्देशन विशेशक्यों परामर्स दाता हूं का कार एक ही जैसा समझा जाता था कि मतल एक ही जैसा कब तक समझा जाता था 1940 तक 50 तक 45 तक जबकि एक निर्देशन विशेशक्यों परामर्स दाता में बहुत अंतर होता है ना 17 का क्रेक्ट आंसर क्या होगा बताओ भाई पटा पट्चे प्रस्न संक्या 17 तो जो बच्चे कह रहे हैं ऑप्शन बी उनका एकदम सही हो जाएगा सन 1950 तक ऐसा माना जाता था कोशन नमबर 18 बताइए 18 कह रहा है इस सम्मध में किसी प्रकार की वास्तविक सर्वसम्मत नहीं है कि परामर्स दाता क्या करता है यह किसका मत था ब्लूम एवं बैलंस की का हर्डी का जॉन्स का या फुर शार्टल का कोशन नमबर 18 बताइए तो ब्लूम एवं बैलंस की का यह मत था क्या मत था एक की वास्त की इस सम्मध में इसी प्रकार की वास्तविक सर्मत नहीं है कि परामर्स दाता क्या करता है तिक कोशन नमबर 19 था आपकी स्क्रीन पर है बताइए निमलिकित में से कौन परामर्स दाता का कारे नही करना option c है आपका उचित अनुमोदन एवं प्रक्रिया प्राप्त ना करना option d है आपका सामाजिक संबंद इस्थापित करना question number 19 बताईए तो 19 का correct answer यहां पर क्या हो जाएगा आपका option c बच्चे कह रहें उचित अनुमोदन एवं प्रक्रिया प्राप्त ना करना उनका एकदम सही हो जाएगा इसी के साथ में चलेंगे next question की तरफ question number 20 बताईए निर्देशन के सिध्धान्त पुस्तक के लेखक कौन है hardy है जॉन्स है शार्टल है या blue में question number 20 बताईए तो यहां पर आपका correct answer क्या हो जाएगा option बी एकदम सही हो जाएगा कि निर्देशन सिध्धान्त पुस्तक के लेखक आपके कौन है option बी यानि कि जॉन्स है question number 21 आपके स्क्रिन पर है इस्तिफलर तथा इस्तिवर्ट के अनुसार परामर्दाता की अभिवरत्ति वाप प्रभीरता के लिए उसमें कौन-कौन से विशेषता का पाया जाना आविश्यक नहीं है नहीं का विशेष ध्यान दीजेगा question में बाधिक योगिता का बोध का समेधन शीलता का या फिर दुश्मनी का को option D जो बच्चा कह रहा है दुश्मनी उनका एकदम सही हो जाएगा next question की तरफ चलेंगे प्रस्न संख्या 22 बताईए किसमें भय आसा संदे चिंता सभी कुछ व्याप्त रहता है चात्र या सिक्षार्थी में अध्यापक में परामर्ष प्रार्थी में या पर लेखक में question number 22 बताओ तो यहां पर आपका correct answer क्या हो जाएगा option ए एकदम सही हो जाएगा चात्रिया सिक्षार्थी में किसमें भय आश्या संदे चिंता सभी कुछ व्याप्त रहता है तो चात्रिया सिक्षार्थी में next question number 23 बताइए किसको नैतिक गुड़ वाला होना आ आवश्या के अध्यापक को परामर्श दाता को ए और बी दोनों को या फिर इन में से कोई नहीं question number 23 बताइए तो यहाँ पर आपका correct answer क्या हो जाएगा option C जो बच्चे कह रहें दोनों कि भया नैतिक गुड़ वाला होना आवश्याख है तो अध्यापक और परामर्श दाता दोनों को प्रश्न संख्या 24 है आपके screen पे कि व्यवसाइक परामर्श दाता प्रार्थियों के लिए उप्युक्त परिक्षडों का चुनाव करता है यह किसका मत्त है शार्टले का, क्रो और क्रो का, केलर का या हार्डे का प्रश्न संख्या 24 शार्टले जो बच्चे कह रहें उनका एकदम सही हो जाएगा क्योशन नंबर 25 बताईए विवेक, उच्सह, संतुलन, शेहिशूर्टा, सहानुभूती और करतव्य निस्थाक किसके विशिस्ट वैयक्तिक गुड़ हैं परामर्श दाता के, पराचाद के, निरिक्षक के या फिर अध्यापक के क्योशन नंबर 25 बताईए देखिए हम आपको 10 सेकेंड का समय देते हैं आंसर करने के लिए ना, तो फटा फट से आंसर कर दिया करिया ओप्षिन ए एकडम सही हो जाएगा जो बच्चे कहने है परामर्श दाता परामर्श दाता को कैसा होना चाहिए रुडिवादी होना चाहिए, अधिक द्रण होना चाहिए, दोनों होना चाहिए, यह इन में से कोई नी प्रेशन संक्या 26 बताऊ तो ओप्षिन भी एकडम सही हो जाएगा कैसा होना चाहिए अधिक द्रण वाला होना चाहिए कौन साक्षात कारों परिक्षा परिणामों तथा विशे सम्मेलनों के आधार पर परामर्श प्रदान करता है परामर्श प्रार्थी परामर्श दाता अध्यापग्या मनोवैग्यानिक कोशन नमबर 27 बताईए तो यहां पर आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा ऑप्षिन बी एकदम सही हो जाएगा परामर्श दाता को ठिक तो यहां से आपका क्या कंप्लीट हो गया चैप्टर एट क्या कंप्लीट हो गया चैप्टर एट अब चैप्टर एट में से 27 कोश्यंस कराएं इसमें आपके कितने कोश्यंस हुए यह बताना नहीं भूलिएगा है न और एक बार फटा-फटा शेशन लाइक कर दीजे एक बार शेयर कर दीजे जोड लगा करके फिरम नंबर नाइन जो आपका रहने वाला है निर्देशन एवं परामर्श केंद्र आविशक्ता उद्देश एवं कार से संबंदेश उसे पहले हम चाहेंगे कि एक बार आप लोग शेशन को जादा से जादा मातरा में शेयर कर दीजे ठीक है जल्दी से एक दम और जिन स JUST नंबर फर्स्ट करते हैं निर्देशन केंद्र चात्रों का क्या कोई चंपाar करता है याुपर युगत件 stiff प्राशन संध्या एक बटाए है को नंबर वन निर्देशन केंद्र चात्रों का क्या करता है तो अब्सक्त करता है Olpian b वाले एकदम सही है Wario question number second बताओ हमारे देश की गंभीर समस्या क्या है बेरोजगारी है नर्देशन है परिक्षण है जाओ परोग तुमें से कोई नहीं question number two बताइए गंभीर समस्या पूछा गया है ना बेरोजगारी की वज़े से आजकल ही ऐसी चीज़े हो रही है चोड़ी और सब चीज़े हैं बेरोजगारी तो इसका कारण है question number three बताओ परामर्स दाता के लिए नैतिक सिध्धानत को हमसे है निष्ठा का गोपनियता का दोनों का इन में से कोई नहीं बहुत समझ के आंसर करिएगा यह question बहुत important है आपके exam के point of view से भी और आपने चीजों को कितना deeply समझा है जब मैंने detailed classes लिए उस पर भी और एक बात बताने देखो पूरी पूरी प्लेलिस्ट बनी हुई है आपके इस विशय की आप जाईए जो topic नहीं आते जो classes नहीं पता है फटा-फट से जाईए और classes ले सकते आपको unit wise classes दी हुई है वहाँपर theoretically भी mcqs वाली भी सब कुछ तो आप उनसे भी पढ़ सकते हो तो question number three का correct answer option c हो जाएगा एक परामर्स दाता के लिए यहां नैतिक सिध्धान्त है क्या निस्ठा का और गोपनियता का इसी के साथ में चलेंगे प्रशन संक्या चार पर मांसिक द्रिश्टी से बालक कैसे होते हैं विसिस्ट होते हैं प्रतिवासाली होते हैं स्रिजनात्मक होते हैं या फिर यह सभी होते question number four बताएगे तो चौत्य का correct answer आपको यहां पर क्या हो जाएगा option दी जो बच्चा कह रहा है उनका एकदम सही हो जाएगा मांसिक द्रिश्टी से बालक होते हैं विसिस्ट प्रतिवासाली और स्जनात्मक सभी question number five है आपका भारत में निर्देशन एवं परामर्ष की समस्या हैं कैसी हैं साधनों का अभाव है अध्यापकों पर अत्यधिक क कारे भार है जाती विवस्था या फिर उपर्यूग्तु सभी प्रसे संक्या पांच विदाई है को नमबर फिफ्ट को यहां पर आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा option डीज बच्चा कह रहा है उपर्यूग्तु सभी उनका एकदम सही हो जाए कि नेक्स्ट कोशन की चलेंगे नेक्स्ट कोशन नमबर सिक्स है तकनीकी के छात्रों को प्रसिक्षड देकर विकास किया जाता है ज्यान का कोशल का या दोनों का या इन में से कोई तो option जो बच्चे कह रहा है कि तकनीकी के चात्रों को प्रसिक्षड देकर विकास किया जाता है ज्यान और कोशल दोनों का उनका एक दम सही हो जाएगा question number 7 बताइए कौन से सेवा हैं विद्यालई जीवन से जुड़ी हुई है निर्देशन परामर्स दोनों या इन में से कोई नहीं question number 8 बताओं तो यहां पर आपका correct answer क्या हो जाएगा option C बच्चे कहना है उनका एक दम सही हो जाएगा question number 9 है प्राचीन काल में बालकों को व्यवसाइट चुनने की सुतंतरता नहीं थी रुची की अनुसार छमता के अनुसार योगिता की अनुसार या फिर इन सभी के अनुसार जो बहुत प्राचीन काल थे ना जब कह सकते हैं कि वेदों के मार्दिहम से लोगों को सिक्षरी सब्सक्राइब तो नहीं होते थे तो तब जो बालक होते थे उनको व्यवसाइट चुनने की सुतंतरता रुची छमता और योगिता के अनुसार नहीं होती थी तो करक्ट आंसर ऑप्शन डी हो जागा यह नहीं हो था कि हम फिजिक्स से पढ़ने मैच से पढ़ने नहीं उन या लाइक शियर सब्सक्राइब तो नॉर्मल वात है वो तो आप लोगोंने करी दिया होगा लेकिन शेशन के एंड में कमेंट जरूर किया करिए आप लोग विकॉस यूर कमेंट इस आ मोटिवेशन फर मी है ना तो 10 का करेक्ट आंसर हो जाएगा option B क्या हो जाएगा आपक चात्रों की मांचिक समस्याओं को पहचान कर उनका समाधान करना या फिर दोनों या फिर इन में से कोई नहीं कोशन नंबर 11 यहां पर आगे करना आगे परामर्स केंद्र जोड लेना ठीक भाई क्या करना एक कोशन ही इनकम्प्लीट है ना तो भाई चात्रों की साड़िक और मांचिक समस्याओं को पहचान कर उनका समाधान करना यह किसका काम होता है परामर्स केंद्र का तो ऑप्षिन सी एकदम एकदम सही हो जाएगा कोशन नंबर 12 का करेक्ट आंसर बताओ क्या होगा किस आवस्था में बालको के विवहार परिवर्तन सी ग्रता से होता है कोश स्टेनली हॉल ने कहा भी इस अवस्था को क्या कि तूफान की अवस्था है ना तो ऑप्षिन सी एकदम सही हो जाएगा किशोरा अवस्था में बालको को के विवहार में परिवर्तन सीग्रता से होता है ठीक तो अब यहां से आपको चैप्टर नंबर 9 भी कंप्लीट हो गय है अब हम लोग क्या करेंगे चैप्टर नंबर 10 करेंगे निर्देशन एवं परामर्स के उपकरण एवं प्रविधियां लेकिन उससे पहले आप हमको पहले क्या बताएंगे कि चैप्टर नंबर 9 में से जो आपकी कितने कुश्चन सही हुए थे और उसके बाद में चैप् नंबर 10 कल है ना तो कल आपकी क्या रहेगी महा मेराथन क्लास रहेगी क्योंकि जो चैप्टर नंबर 10 है आपका वो किसी चीज का है निर्देशन एवं परामर्स के उपकरण एवं प्रविधियों से संबंदित है और इसमें पता है कितने कोश्चन है इसमें बहुत सारे को आपको कराएंगे मैं कितने कोश्चन कराएंगी हमने का महा मराथन का मतलब 500 किते से जाधा कॉशन कराएंगे कल यानि कि देढ सो प्लेस कुषिन किते 150 प्लेस कोशन कलम आपको यूट्υूब पर करा रहे होंगे जो होगा आपका चैप्टर नंबर 10 से संबंदित और चैप उसके बाद में फिर आपका एक चैप्टर बचेगा चैप्टर नंबर 11 निर्देशन एवं परामर्स कार्मिक से संबंदित जिसमें आपके लगभग हम आपको बता दें इत्था इस कोशन होंगे उसके बाद में यह आपका पूरा इजी नोट का जितना MC की उसका पोर्शन है वो complete हो जाएगा लेकिन इसके बाद में हम आपको एक वीडियो ऐसा देंगे जिसमें आपके chapter one से ले करके chapter कितने है इसमें chapter one से ले करके आपके chapter 11 देखों lesson समक्त बता देना है आपको lesson one से ले करके lesson 11 तक जितने भी आपके questions होंगे इसकी इसके इजी नोट का हाना वो हम आपको पूरा एक complete वीडियो देंगे ठीक बहुत जल्द देंगे लेकिन आप ताकि जब इजन कर पाओ एक ही वीडियो के माद देंगे आपको बार-बार वीडियो प्ले आफ प्ले आफ ना करना पड़े हैं तो इस तरीके से हम क्लास को यह मा पूरत कि एक एक चैपटर के हम लोग पूरा अब नॉमबर वन की जितने भी चॉर्ट कोशें होंगे जितने भी लॉन कोशन रइस त्रीके से चॉप्टर लॉइजंग्रफ डिसकस करेंगे इस तरीके से हम लोग पूरा क्या करेंगे कवर कर लेंगे लेकिन इतना कुछ तो हम आपको करा ही रहे हैं आपको PDF कोर्स ले लेना है क्योंकि उसमें जो कंटेंट है वह आपको इजी नोट में मतलब जल्दी जल्दी नहीं देखने को मिलेगा और आपको पता है सेकंड सेमेस्टर का पेपर जो था वह इजी नोट से कम फजाता है तो इसलिए PDF कोर्स ले लिए जिन बच्चों ने PDF कोर्स लिया है उनके बहुत अच्छे परसेंटेज आए 600 से 600 आपको क्य आपको 2018 से लेकर के 21 तक सारे पेपर मिलेंगे और उसके साथ में आपको क्या मिलेगा वहां पर तो और उसके साथ में आपको मिलेगा एक मॉडल पेपर ठीक प्रैक्टिस परपॉस के लिए इतना कुछ आपका PDF कोर्स में गिवन है अगर आप चाहें तो ले सकते हैं PDF लेने कल हम आपसे महा मरातन क्लास के साथ में ठीक है तो हमेशा खुश रही है मुसको राते रही है कभी अपने लिए तो कभी अपनों के लिए तिल देन चेक किया और बाई बाई लव यू और लव यू माई डियर क्लास